Good afternoon KG class. KG class, हमने लास्ट क्लास में आपके व्यंजन श, स और ह का अभ्यास किया था, ठीक है। आज हम करेंगे व्यंजन श और त्र, ठीक है। तो बच्चों, श से क्या होता है? क्षत्रिय, ठीक है। क्षत्रिय कौन होता है? बच्चों, क्षत्रिय कौन होता है? क्षत्रिय वो होता है जो हमारे देश की रक्षा करता है, दुश्मनों से हमारे देश की रक्षा करता है, उसे हम क्या बोलते हैं? क्षत्रिय बोलते हैं, ठीक है। और भी श से क्या होता है? क्षमा। जब हमसे कोई गलती हो जाए तो हम सॉरी बोलते हैं ना, उसको हम क्या बोलते हैं? क्षमा, ठीक है। उसके बाद आता है त्र। त्र त्र से त्रिशूल। त्रिशूल क्या होता है बच्चों? सब जानते हैं ना, त्र से त्रिशूल, ठीक है। और ये मिस ने पिक्चर भी ड्रॉ की है, ये क्या है? त्र से त्रिशूल, ठीक है। और भी त्र से बहुत सारे शब्द बनते हैं, जैसे त्रिदेव, ठीक है। ऐसे बहुत से शब्द हैं जो त्र से बनते हैं, ठीक है। तो आज बच्चों हम व्यंजन श और त्र लिखने का अभ्यास करेंगे कि ये कैसे लिखे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लिखेंगे व्यंजन श। श आपने लिखना है। पहले आपने वन जैसे डालना है। और इसके ऊपर आपने लाइन डालनी है, ठीक है। श से क्षत्रिय, यहाँ पे भी आपने डालना है। श से क्षत्रिय, यहाँ पे आपने लिखना है त्र। त्र से त्रिशूल, ठीक है। त्र, त्र से त्रिशूल। कैसे लिखना है आपने? आपने इन दो लाइनों के बीच में लिखना है, टच करके लिखना है। जैसे मैं इसने ये ऊपर वाली लाइन से नीचे वाली लाइन तक टच किया है, वैसे ही आपने करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ से आपने कर्व करना है और ये आपका बन गया श। श से क्षत्रिय, ठीक है। कैसे लिखना है आपने?
ऐसी करके आपने लाइन से टच करके लिखना है, ठीक है। और ऐसे ही आपने त्र लिखना है। ये भी आपने लाइन से टच करके लिखना है और इसके ऊपर आपने पूरी लाइन डालनी है, ठीक है। तो सबको समझ आया कि आपने कैसे लिखना है। तो सभी बच्चे अपनी हिंदी की नोटबुक पे इनकी प्रैक्टिस करेंगे करेंगे व्यंजन श और त्र की, ठीक है। धन्यवाद बच्चों।